C N Prakash, news 18.
ന്യൂസ് 18 ജാർഖണ്ഡിന്റെ rising jharkhand എന്ന പരിപാടിയിൽ കേന്ദ്ര ആഭ്യന്തരമന്ത്രി Amit shah സംസാരിക്കുന്നു. തത്സമയ സംപ്രേഷണം.
मैं बढ़ता हूं आगे। अ, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में पहले राष्ट्रपति शासन, अ, पर सवाल खड़े हुए, फिर जिस तरह से शपथ दिलाई गई उसके बाद राज्यपाल पर भी कुछ सवाल खड़े हुए। सोनिया गांधी ने आज ही कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी और Amit shah, अ, यानी गृह मंत्री Amit shah द्वारा महाराष्ट्र में, अ, एक शर्मनाक प्रयास हुआ।
शर्मनाक प्रयास तो ये है कि उनकी 100 सीट होने के बावजूद भी मुख्यमंत्री पद का लालच देकर किसी और को मुख्यमंत्री आपने बनाया। हमारा शर्मनाक प्रयास नहीं था, हमारे पास मैंडेट था, सबसे बड़ी पार्टी से सबसे ज्यादा वोट मिले थे, सबसे ज्यादा सीट थी हमारे पास। हमारा कोई शर्मनाक प्रयास नहीं, एक भी जगह पे कहीं पर भी। मगर जिन लोगों ने अपनी आइडियोलॉजी छोड़ी है, कल मैं संसद के अंदर था, किसी कांग्रेस के नेता, मैं तो नाम बोलना नहीं चाहता, इन्होंने हमारे एक एमपी को कहा कि भाई देखो हम तो जीत गए। तो उन्होंने कहा आप जीते हम जीते हमें मालूम नहीं, मगर हमने आपसे जय श्री राम बुला ही लिया। अब देश की जनता को तय करना है कौन जीता है।
मैं बढ़ता हूं आगे। अ, Amit shah जी, मैं गठबंधन politics की तरफ आना चाहता हूं। 1989 से लेकर 2014, अ, तक, यानी करीब करीब 25 साल इस देश ने गठबंधन सरकारों का दौर देखा। लेकिन मोदी सरकार जब 2014 में, अ, चुन कर आई तो उन्होंने, उसने ये मिथक तोड़ दिया और फिर 2019 में एक धमाकेदार वापसी हुई, 300 सीटों के साथ मोदी सरकार वापस आई। लेकिन हमने जो हरियाणा में देखा, महाराष्ट्र में एक बड़े गठबंधन को वोट मिला, लेकिन पार्टी ने पाला बदल लिया, जिस गठबंधन को वोट मिला उस गठबंधन से निकल गई। क्या आपको लगता है अलायंस politics की क्या वापसी हो रही है भारत के अंदर, स्पेशली इन स्टेट्स, राज्यों में?
देखिए, आप, आपकी भ्रांति पहले दूर कर दो। हमें 2 बार बहुमत मिला, फिर भी हमने गठबंधन की सरकार बनाई। हमने कभी गठबंधन धर्म नहीं तोड़ा। पूर्ण बहुमत मिला तो भी शिवसेना हमारे सरकार में मेंबर थी, लोजपा हमारी मेंबर थी, छोटा सा अपना दल था 2 सीटों वाला, उसको भी हमने, ए, मंत्री पद दिया था, नॉर्थ ईस्ट के साथियों को भी दिया था। तो पूर्ण बहुमत होने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी ने गठबंधन का धर्म निभाया है। न केवल केंद्र के अंदर, उत्तर प्रदेश में पूर्ण बहुमत की सरकार है, फिर भी हमने गठबंधन की सरकार बनाई थी। आसाम में पूर्ण बहुमत की सरकार है, फिर भी गठबंधन वाले हमारे मंत्री हैं।
जी।
त्रिपुरा में पूर्ण बहुमत की सरकार है, फिर भी गठबंधन हमारा गठबंधन के मंत्री हैं। तो हर जगह पे जहां भारतीय जनता पार्टी गठबंधन के साथ लड़ती है, वहां पर हम गठबंधन की सरकार बनाते हैं और ये भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन धर्म निभाने का एक लंबा इतिहास है। जहां तक अभी की सांप्रत politics की बात करते हो, बंगाल का चुनाव आने दो, सारी सारी अटकलें समाप्त हो जाएगी झारखंड और बंगाल के चुनाव की गिनतियों के बाद। ये दो राज्यों में भी हम जीते हैं भाई, ये दोनों राज्यों में हम जीते हैं,
पर हरियाणा में आपका पहले पूर्ण बहुमत था, इस बार ही आपको दुष्यंत चौटाला को डिप्टी सीएम बनाना पड़ा।
वो ठीक है, इसलिए, इसलिए हमारी सीटें कम आई क्योंकि वहां पर एक राजनीतिक परिस्थिति बदली। पूरी, पूरे देश ने महाराष्ट्र में क्या हुआ वो देखा है। महाराष्ट्र के अंदर भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना दोनों एक गठबंधन के हिस्से नाते चुनाव लड़े। जहां शिवसेना लड़ी वहां हम नहीं लड़े, जहां हम लड़े वहां शिवसेना नहीं लड़ी। चुनाव के बाद नतीजे आए, भारतीय जनता पार्टी को 105 सीटें आई, शिवसेना को 56 सीटें आई।
जी।
और जीत का प्रतिशत भी देखिए तो ये जो सीट हम लड़े थे उसमें से करीब करीब 70% सीटें हम जीते और शिवसेना जो सीटें लड़ी थी उसमें से 44% सीटें। तो मैंडेट भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में था और भारतीय जनता पार्टी के नेता तत्कालीन मुख्यमंत्री devendra fadnavis के नेतृत्व में हम चुनाव लड़े।
ന്യൂസ് 18 ജാർഖണ്ഡിന്റെ rising jharkhand എന്ന പരിപാടിയിൽ കേന്ദ്ര ആഭ്യന്തരമന്ത്രി Amit shah സംസാരിക്കുകയായിരുന്നു. ഗോവ രാജ്യാന്തര ചലച്ചിത്ര.